नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के आठ प्रतिशत लाभुकों को ही मिला पीएमजीकेवाई योजना का लाभ। Jharkhand के लगभग पचपन लाख लाभुक सितंबर महीने में पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत मिलने वाले राशन से वंचित रहे। इसके तहत राज्य के उनसठ पॉइंट चार छः लाख लाभुकों को प्रति परिवार प्रति माह पाँच किलो राशन मुफ्त में दिया जाना है। दूसरी ओर सितंबर में सिर्फ आठ प्रतिशत लाभुकों को ही राशन मिल पाया है। इससे पहले अगस्त में भी इस योजना के लगभग पच्चीस प्रतिशत लाभुकों को राशन नहीं मिल पाया था। खाद्य आपूर्ति विभाग के अधिकारियों का कहना है कि तकनीकी वजह से आहार पोर्टल में राशन वितरण की शत प्रतिशत ऑनलाइन एंट्री नहीं हो पाई है, जबकि केंद्र से इस योजना के तहत अनाज का आवंटन लेने के लिए आहार पोर्टल में की गई ऑनलाइन एंट्री को आधार बनाया गया है। शत प्रतिशत एंट्री नहीं होने के चलते नियम के अनुसार केंद्र सरकार ने समीक्षा के बाद इस माह के आवंटन में उतनी कटौती कर दी जितने का वितरण पोर्टल पर नहीं दिख रहा है। चक्रवात के असर से बारिश शुरू। बंगाल की खाड़ी में बने दो चक्रवातों का असर Jharkhand पर भी दिखने लगा है। Jharkhand के कई इलाकों में रविवार से बारिश शुरू हो गई है। पाँच अक्टूबर तक रुक रुक कर बारिश होती रहेगी। लगातार बारिश का असर जनजीवन पर रहेगा। छह अक्टूबर से राहत की उम्मीद जताई गई है। हालांकि हवा की गति बहुत तेज नहीं होगी। इधर बारिश के बावजूद भक्तों का उत्साह कम नहीं हो रहा। राजधानी और आसपास के इलाकों में लोग छाता लेकर पूजा पंडालों में माता रानी के दर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं। सात अक्टूबर को झामुमो की बैठक। झामुमो के केंद्रीय समिति की विस्तारित बैठक सात अक्टूबर को सुबह साढ़े दस बजे से हरमू स्थित सोहराय भवन में होगी। अठारह दिसंबर 2021 को हुए झामुमो अधिवेशन के बाद पहली बार केंद्रीय कार्य समिति की विस्तारित बैठक हो रही है। इसमें वर्तमान राजनीतिक हाल को लेकर चर्चा की जाएगी। बैठक की अध्यक्षता केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन करेंगे। वहीं बैठक में मुख्यमंत्री सह कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन भी मौजूद रहेंगे। इनके अलावा बैठक में केंद्रीय समिति के पदाधिकारी, सदस्य, जिला अध्यक्ष, जिला सचिव, प्रखंड अध्यक्ष व प्रखंड सचिव भी हिस्सा लेंगे। बता दें, पार्टी के वरिष्ठ नेता विनोद कुमार पांडे ने सभी पदाधिकारियों को बैठक में मौजूद रहने का निर्देश दिया है। Jharkhand में तैंतालीस प्रतिशत बच्चों को ही मिली पोशाक राशि। Jharkhand राज्य स्थापना दिवस 15 नवंबर पर आयोजित होने वाले कार्यक्रम में सरकारी स्कूलों के बच्चों को नई पोशाक पहनकर शामिल होना है। इसके मद्देनजर उक्त तिथि तक सभी बच्चों को नई पोशाक उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। सभी जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षक को शपथ पत्र देकर यह बताना होगा कि उनके जिले के सभी बच्चे 15 नवंबर तक नई पोशाक में विद्यालय में आने लगे हैं। बता दें, पूर्वी सिंहभूम, dumka, खूंटी, गढ़वा, सरायकेला, खरसावां एवं रामगढ़ में साठ फीसदी बच्चों को पोशाक की राशि दी गई। वहीं गिरिडीह, गुमला, पलामू में तेईस फीसदी बच्चों को, जबकि कोडरमा में बाईस फीसदी, गोड्डा में पंद्रह फीसदी, साहिबगंज में चौदह फीसदी बच्चों को पोशाक की राशि मिली है।
दसवीं आईटीआई पास के लिए इकतीस सौ पंद्रह पदों पर भर्ती। भारतीय रेलवे ने ईस्टर्न रेलवे के तहत अप्रेंटिस के पदों को भरने के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। इच्छुक एवं योग्य कैंडिडेट इंडियन रेलवे के ऑफिशियल पोर्टल पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। भर्ती प्रक्रिया के तहत कुल इकतीस सौ पंद्रह पदों को भरा जाएगा। आवेदन करने की आरंभिक तिथि 30 सितंबर, जबकि आवेदन करने की आखिरी तिथि 29 अक्टूबर निर्धारित है। आंगनवाड़ी सेविका ने मुख्यमंत्री का किया अभिनंदन। राज्य आंगनवाड़ी सेविका सहायिका के लिए दिन काफी महत्वपूर्ण रहा। सेविका सहायिकाओं ने मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय परिसर में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का जोरदार स्वागत और अभिनंदन किया। इससे पहले सभी सेविका सहायिकाओं ने मोराबादी मैदान से नाचते गाते अबीर गुलाल उड़ाते सीएम आवास पहुंचे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उनका आभार स्वीकार करते हुए भरोसा दिलाया है कि आगे भी न सिर्फ उनकी बल्कि राज्य के प्रत्येक नागरिक के समस्याओं का समाधान करते हुए सबके चेहरे पर मुस्कान लाने का प्रयास करेंगे। मुख्यमंत्री ने आंगनबाड़ी सेविका व सहायिकाओं को संबोधित करते हुए कहा है कि आप लोगों का आशीर्वाद इसी तरह मिलता रहे, सुविधाओं के साथ साथ बोनस भी दिया जाएगा। धनबाद से भुवनेश्वर जाने वाले अब गरीब रथ का नहीं कर सकेंगे सवारी। धनबाद से भुवनेश्वर जाने वाले यात्री अब गरीब रथ की सवारी नहीं कर सकेंगे। रेलवे अब इस ट्रेन को गरीब रथ के रैक से नहीं चलाएगी। इसके विकल्प के तौर पर अब थर्ड एसी इकोनॉमिक कोच के साथ ट्रेन चलेगी। इकोनॉमिक कोच मिलने तक धनबाद से भुवनेश्वर के बीच स्पेशल ट्रेन चलती रहेगी। बता दें, एक अक्टूबर से लागू नए टाइम टेबल में इससे जुड़ी सूचना जारी कर दी गई है। पूर्व तटीय रेलवे ने साफ कर दिया है कि धनबाद भुवनेश्वर के बीच चलने वाली ट्रेन अब थर्ड एसी इकोनॉमिक कोच के साथ चलेगी। अभी पर्याप्त कोच उपलब्ध नहीं है। रेलवे बोर्ड को छह थर्ड एसी इकोनॉमिक कोच और एक ईओजी उपलब्ध कराने संबंध में पत्र दिया गया है। Jharkhand के राजस्व ई कोर्ट में चौहत्तर हजार मामले लटके। Jharkhand के राजस्व ई कोर्ट में मामलों की सुनवाई में परेशानी आ रही है। सबसे बड़ी समस्या नेट कनेक्टिविटी को लेकर है। बता दें, ई कोर्ट के माध्यम से सुनवाई में देरी होने में मामलों का निपटारा नहीं हो पा रहा है। राज्य भर में ई कोर्ट में फिलहाल जमीन से संबंधित चौहत्तर हजार पाँच सौ से अधिक मामले लटके हैं। अब तक कुल एक लाख पंचानवे हजार मामले आए, इनमें से एक लाख बीस हजार का निपटारा हो पाया है। पेंडिंग मामलों की सुनवाई में परेशानी आ रही है। जानकारी के अनुसार गांवों में कनेक्टिविटी बेहतर नहीं होने से कोर्ट का ठीक से संचालन नहीं हो पा रहा। रैयतों और गवाहों को ई कोर्ट में सुनवाई के दौरान ऑनलाइन अपनी बात रखने में दिक्कत हो रही है। दीपावली और छठ महापर्व में चार मार्गों पर चलेगी special train. Ranchi rail division ने दक्षिण पूर्व रेल मुख्यालय गार्डन रीच को दीपावली और छठ महापर्व के मौके पर स्पेशल ट्रेन चलाने का प्रस्ताव भेजा है।
डीआरएम प्रदीप गुप्ता ने बताया है कि दीपावली व छठ में काफ़ी संख्या में लोग Jharkhand से बिहार और उत्तर प्रदेश आते जाते हैं। ऐसे में ट्रेनों में भीड़ अधिक होती है। डिवीजन की ओर से चार रेल मार्गों पर पूजा स्पेशल ट्रेन चलाने का प्रस्ताव भेजा गया है। इसमें रांची जयनगर, रांची पटना, रांची भागलपुर व रांची गोरखपुर ट्रेन शामिल हैं। धनबाद बैंक डाका डालने वाले गिरोह ने ही की थी जेवर व्यवसायी राजेश पॉल की हत्या। धनबाद के मुथूट फिनकॉर्प में हुई डकैती में शामिल रहे अपराधियों ने ही जेवर व्यवसायी राजेश पॉल हत्याकांड को अंजाम दिया था। इसके अलावा लालपुर की जेवर दुकान गहना घर में डकैती व फायरिंग भी की थी। डेली मार्केट थाना क्षेत्र के ओसी कंपाउंड निवासी जेवर व्यवसायी की हत्या 7 जुलाई 2022 को गोली मारकर कर दी गई थी। दोनों वारदातों में शामिल गिरोह से जुड़े दो अपराधियों की पुलिस ने पहचान कर ली है। गिरोह से जुड़े अन्य अपराधियों की गिरफ्तारी के बाद जल्द ही रांची पुलिस पूरे मामले का खुलासा करेगी। डब्ल्यूएससी में Jharkhand के तीन छात्रों का चयन। वर्ल्ड स्किल्स कंपटीशन 2022 में राज्य के तीन विद्यार्थियों का चयन किया गया है, जिसमें रांची से यासिका और मोहित प्रकाश व बोकारो से स्वाति कुमारी का चयन हुआ है। तीनों इंजीनियरिंग के छात्र हैं। प्रतियोगिता अक्टूबर में ही होगी। प्रतियोगिता में शामिल होने वाले तीनों विद्यार्थी जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया जाएंगे। इनका चयन राष्ट्रीय स्किल प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीतने के बाद हुआ है। वहीं देश भर की अंठावन सदस्यीय टीम छह अलग अलग कौशल में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। इनमें उन्नीस प्रतिशत छात्राएं हैं। रांची के टॉप फाइव पूजा पंडाल। Jharkhand की राजधानी रांची में यूँ तो सैकड़ों पूजा पंडाल बनाए गए हैं, पर हर पूजा पंडाल की अपनी विशेषताएं भी हैं, लेकिन कुछ पंडाल ऐसे भी हैं जो कई मायनों में खास हैं। बता दें, इन पूजा पंडालों को देखकर आप भी तारीफ किए बिना नहीं रह पाएंगे। इन पूजा पंडालों को बाहर से आए कलाकारों ने कठिन परिश्रम से मूर्त रूप दिया है। इन पंडालों को देखना एक सुखद अनुभूति है। बता दें, रांची रेलवे स्टेशन पर कई वर्षों से दुर्गा पूजा का आयोजन होता आ रहा है। हर वर्ष यहाँ मां दुर्गा की प्रतिमा और पूजा पंडाल कुछ खास किस्म का होता है। इस बार भी यहाँ कलाकारों ने अद्भुत पूजा पंडाल का निर्माण किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.